नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सरिता जोशी और आज मैं आपको बनाने जा रही हूँ आलू का thechuwa बनाने की रेसिपी। एक पहाड़ी डिश है जो कि बहुत खाई जाती है पहाड़ों में और हल्की भी होती है और बहुत टेस्टी भी, बहुत सी कम चीज़ों में बन जाती है। तो आपको बताती हूँ कि कैसे ये चीज़ ये बनती है। तो आप लोग पूरी वीडियो देखिएगा और अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much for watching.
तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इसके लिए हमको क्या क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हमको चाहिए आलू, छोटे छोटे आलू हो तो बहुत अच्छा होता है। और अगर आपके पास पहाड़ी आलू है तो आप इनको धो के सीधे आप थेच सकते हो, यानी कि थेचना मतलब कि सिलबट्टे में इसको छोटे छोटा पीसेस में डिवाइड करना होता है। तो हम एक सिलबट्टे की सहायता से मैंने इनको छोटा छोटा अलग कर लिया है, आप लोग देख रहे हो, थेच लिया है पहाड़ी में बोलते हैं। और इनके छिलके भी नहीं उतारे जैसे कि आप लोग देख सकते हो, क्योंकि जो पहाड़ी आलू होते हैं उनके छिलके ना भी निकालो तो भी चल जाता है। फिर मैं इसके लिए मसाला पीस रही हूँ। यहाँ पर मैंने लहसुन और जो हरा धनिया था और हरी मिर्च को थोड़ा सा पीस लिया है सिलबट्टे में ही, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसका जो स्वाद है और बढ़ जाएगा। पहाड़ी खाना इसको हम रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चावल के साथ भी। तो अभी मैं दिन के दोपहर के खाने के लिए इसको बना रही हूँ। तो यहाँ पर मसाला भी हमारा एकदम रेडी है। तो अब हम इन दोनों को एक साइड रखेंगे और इसमें काटेंगे टमाटर। लोहे की कढ़ाई में अगर आप आलू का thechuwa बनाएंगे तो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो मैंने भी लोहे की कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने तेल डाल दिया और इसमें डाल दिया हींग और साबुत लाल मिर्च। ये बहुत अच्छा फ्लेवर लाती है आलू के thechuwa में। जब ये बिल्कुल काली काली हो जाए तो उसके ऊपर मैंने टमाटर डाल दिया है। टमाटर को गलाने के लिए इसमें डालेंगे हम नमक और ऊपर से जो मैंने पेस्ट अभी पीस के बनाया था लहसुन का वो डाल दिया और इसको अच्छे से भून लेंगे। टमाटर जब अच्छे से भुन जाए मसाले के साथ तो ये तेल छोड़ने लगेगा और इसमें इसी वक्त हमें डाल देने हैं आलू। आलू को भी हल्का सा भूनना है और इसमें पानी मिला लेना है अपने अकॉर्डिंग, जितना आपको थिक चाहिए या ग्रेवी चाहिए। तो उस हिसाब से मैंने यहाँ पानी डाल दिया है और पकने के बाद ये पानी थोड़ा सूख भी जाता है तो आप उस अकॉर्डिंग पानी डालिएगा। अगर आपको चावल के साथ खाना है तो थोड़ा तरीदार ही ये सही लगेगा। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है, पकने के बाद ये बहुत टेस्टी हो जाएगा, थिक हो जाएगा एकदम। तो साइड में मैं चावल भी बना ले रही हूँ, चावल बनाने की प्रिपरेशन कर रही हूँ। तो यहाँ पर चावल धो के मैंने चढ़ा दिए हैं कुकर में और साथ साथ चावल भी बनते रहेंगे और आलू का thechuwa भी बन के हमारा तैयार हो जाएगा। अभी आप लोग देख रहे हो कि हमारा जो आलू का thechuwa है वो आधा पक चुका है और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी। मैं आपको खुशबू तो नहीं सुंघा सकती बट आप लोग देख सकते हो कि ये बहुत टेस्टी बना होगा। इसकी लुक को देख के अंदाज़ा लगा सकते हो। वैसे भी पहाड़ी चीज़ें जो होती है वो नॉर्मल बहुत ही कम मसालों के साथ बनती है, लेकिन बहुत टेस्टी बनती है और सब लोगों ने खाया ही होगा। तो लास्ट में इसको हरी धनिया के साथ गार्निश करना है जो इसकी खूबसूरती को और बढ़ा देगा। बस हमारा आलू का thechuwa बन के तैयार है। इसको बस चावल और रोटी के साथ आपको सर्व करना है। मैंने तो अभी चावल के साथ इसको खाना है, तो बस चावल के साथ इसको सर्व कर। तो चावल और आलू का thechuwa मैंने सर्व कर लिया है दिन के खाने के लिए। साथ में है अल इसके साथ है अलसी, तिल और हरी मिर्च की चटनी और साथ में खीरा मैंने काट दिया है, तो ये इसके टेस्ट को और बढ़ा देगा। बस इंजॉय करते हैं इस खाने को। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करिएगा और अच्छा लगे तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much for watching.